नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर So एक recent development में इंडिया का जो indigenously बनाय जाने वाला aircraft carrier है INS Vikrant उसने अपने sea trials का दूसरा phase यहाँ पे शुरू कर दिया है आपके सामने कुछ developments शेर करने वाला हूँ सबसे पहले यह वाली खबर को ध्यान से देखेगा यह खबर सामने आई थी June 25, 2021 में First made in India aircraft carrier to be commissioned next year यह वाला statement दिया गया था भारत के रक्षा मंत्री श्री राजनाच सिंग जी के द्वारा इनका यहाँ पे कहने का तात्परे यह था कि यह वाला जो आपका aircraft carrier है 2022 में इसको commission करवा दिया जाएगा आप यहाँ पे देख सकते हैं Economic Times ने भी इसको cover किया Indian Navy to get its first ever indigenous aircraft carrier INS Vikrant next year और यह खबर again 30 June 2021 की है यह वाली खबर आने के कुछी समय बात की बात है आठ अगस्त की बात है जब INS Vikrant के द्वारा यहाँ पर अपनी पहली sea trials को complete किया गया था IAC Vikrant, IAC यहाँ पर basically stand करता है Indian aircraft carrier के लिए returns after successfully completing the five day maiden sea voyage यहाँ पर basically इसको पहली बार उतारा गया था sea के अंदर जिसमें की इसने पांच दिन का वोयाज किया था पांच दिन के trials करे थे जो की काफी successful, काफी बढ़िया trials रहे थे और अब आपके सामने जो खबर आ रही है वो just recent सी खबर है पिछले हफते की ही बात है 25 October 2021 IAC Vikrant heads out for the second sea trials from Pochi बात करेंगे basically इस वीडियो में हमारा main purpose जो है वो IAC Vikrant की विशेष्टाओं को जानने का है क्या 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 इसकी characteristics है क्या क्या इसकी capabilities है क्या इसमें खास बाते हैं और also discuss करेंगे very briefly कि ये second sea trials हमारे लिए relevant क्यों बन जाती है चलिए start करते हैं दोस्तों मेरे साथ मेरा नाम है अनिरुद इस lecture की PDF को डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर दिये गए टेलिग्राम चैनल के माध्यम से मुझसे संपर्क में भी आ सकते हैं यहाँ पर दिये गए WhatsApp नमबर के माध्यम से इसके इलावा मुझसे कहीं और जुड़ना है या फिर 2023 की अपनी तयारी को शुरू करना चाहते हैं और शुरुवाती टाइम में इस चीज़ को लेके confused हैं कि सवाल किस तरीके से पूछे जाते हैं तो यह वाली क्लास में आईए आपको idea लगेगा कि सवालों के पूछने का तरीका क्या होता है यह क्लास का टाइम जो है 2PM है और इस क्लास के लिंक्स आपको नीचे description में दिये गए हैं और साथी में pinned comment भी दिये गए हैं वहाँ पे जाके इसमें enroll कीजे completely free or cost class है जुड़ना आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना तो सबसे पहले देखिए कि इंडिया के जो रक्षा मंत्री थे इन्होंने review किया था कि ongoing work of the indigenous aircraft carrier INS Vikran जिसको कि हम लोग IAC 1 भी बोल रहे हैं IAC basically stands for I stands for indigenous A stands for aircraft C stands for carrier और 1 इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यह हमारे खुद के घर में बनाए जाने वाला पहला indigenous aircraft carrier है जो कि आत्पनिर्भर भारत का जो लक्षे है उसका भी एक बहुत ही important भाग माना जाता है It is likely to be commissioned in the year 2022 और यह वाली जो commissioning है ऐसा माना जाता है कि आने वाला साल जो कि अगले साल जब हम 75 years of India's independence डेका आपका tribute होगा उसको भी काफी अच्छे तरीके से यह उसके साथ match करेगा इसलिए यह वाला जो आपका commissioning है काफी खास बन जाता है अगर हम current की बात करें इंडिया आज की डेट में केवल एक लौता aircraft carrier operate करता है वो भी इंडिया का खुद का नहीं है वो भी हमने रश्या से खरीदा हुआ था जो की Russian origin INS Vikram Adity आप यहाँ पे देख सकते हैं INS Vikram Adity यानि की जिसका जो आपका literal meaning होता है और इस ब्रेव आज दे सन इस अ मोडिफाइड कियेव क्लास aircraft carrier and the flagship of the Indian Navy which entered into service in 2013 पिछले आठ साल से भारत की जो नौ से ना है वो इस एक particular aircraft carrier का इस्तिमाल करती आई है जो की हमारे काफी सारे विमानों को यहाँ पे help करता भी है Coming to INS Vikram Adity इसकी construction कहाँ पे हो रही है दोस्तो इसकी construction हो रही है इंडिया के जाने माने shipyard that is coaching shipyard limited के अंदर और इसके उपर जो खर्चा आ रहा है यह एक approximate आंकडा है 23,000 करोड रुप्र के आसपास का कुछ और आंकडे यहाँ पर आपको 24,000 और 25,000 करोड के आसपास के आंकडे भी बताने को मिल जाते हैं इसने अपनी successful basin trials को complete कर लिया था November 2020 में और 2021 में basically इसको लेकर developments बहुत जादा हो रही है बहुत तेजी से हो रही है पहले आपने देखा June में हुआ फिर आपने देखा August में हुआ और अब आपके सामने है कि developments आपके सामने October में भी हो रही है Once commissioned it will be India's second aircraft carrier Indigenously हमारा पहला होगा लेकिन अगर हम वैसे बात करें हमारी fleet के अंदर तो ये दूसरा aircraft carrier होगा जो कि यहां पर बनाया जा रहा है इसका जो motto है That is जैमा सम युद्धी स्प्रधा आप यहां पर देख सकते हैं जैमा सम युद्धी स्प्रधा और इसका जो meaning होता है Basically we will triumph in battle इसको लिया गया है from the rig Veda इसको भी ध्यान रखना काफी important है इस तरह के सवाल भी आप से पूछे जा सकते हैं इसके इलावा इसमें सबसे खास बड़ी विशेशता क्या है कि यह इतना बड़ा है इतना जादा यह बलकी है इतना जादा यह इसमें कि आपके अलग लग तरह के लड़ाको विवान होने वाले है विच इंक्लूद्स मिग 29 के उसके बाद कम ओफ 31 एर्बॉर्न अर्ली वानिंग हेलिकॉप्टर होंगे और उसके बाद MH60R मल्टी रोल हेलिकॉप्टर होंगे और obviously हमारे घर पे बनाए गए जो Advanced Light Helicopters जिनको की हम लोग दुरूफ के नाम से भी जानते हैं उसको भी यहाँ पर include करवाया जाएगा इसकी जो speed है इसकी top speed यहाँ पे 30 knots के आसपास की होने वाली है विच approximately amounts to 55 km per hour and it is propelled by 4 gas turbines इतना बड़ा आपका एरक्राफ्ट कारियर है तो इसमें 4 gas turbines की मदद से आप इसको आगे चला रही है इसकी जो endurance है यानि कि यह इतना जादा distance एक बार में cover कर सकता है 7500 nautical mile का distance cover कर सकता है at 18 knots speed यानि की 32 km पती गंटे की speed से चलता है और लगभग इतनी जादा distance को यह cover यहाँ पर कर सकता है इसके अंदर वैसे तो कई सारे weapons को include करवाया गया है लेकिन दो weapons के उपर मैं आपका विशेश रूप से ध्यान लाना चाहूँगा पहला weapon आपके सामने है बरक LRSAM जो की आप यहाँ पर देख सकते हैं यह basically आपका क्या है this is a long range surface to air missile जो की इस particular aircraft carrier को काफी जाधा सक्षम बना देती है यह वाली जो आपकी surface to air missile है basically आपकी जो deterrence capabilities है वो काफी बढ़ जाती है और यह वाली missile हमने दोस्तों acquire करी हुई है from the country of Israel इसके बाद जो आपकी AK630 की आपकी जो gun है यह काफी जाधा improved gun है जिसमें आपको multiple shots fire करने की capacity मिलती है अगर बात करें दूसरे चरण of sea trials की तो इंडिया का जो यह वाला aircraft carrier है it has started for its second sea trial on October 24 यह important इसलिए बन जाता है because basically जितनी जादा इसकी sea trials होती रहेंगी जितनी जल्दी सब कुछ चीजें time से होती रहेंगी यानि कि जो चीज आपकी 2022 में commission होने वाली थी उसमें किसी प्रकार की कोई देरी नहीं आने वाली है it is likely to be inducted into the Indian Navy in August next year after the first sea trials the Navy had said that the performance of the key systems was found to be satisfactory factory पहले वाले sea trials के बाद सब कुछ सही चल रहा था और अगर इसका भी आपका सब कुछ सही चलेगा तो अभीक सी बात है कि इसके बाद आपका जो आगे के processes है वह भी काफी तरीके से चलते रहेंगे जो यहां पर हमारे Minister of Shipping and Ports वगरा की Minister है, इन्होंने यहाँ पर कहा भी है, this is the second trial, our aim is to commission the ship by August next year, यानि की चीज़ें, अभी भी सही चल रही है, I am extremely happy to embark the first IEC विक्रांथ built-in collaboration between the Cochin Shipyard Limited and the Navy, तो obviously, यह हमारी सरकार के लिए काफी बहतरीन बात है, काफी बढ़िया बात है, की चीज़ें टाइम से चल रही है, because defense के sector में generally हमने थोड़े delays देखने को मिलते हैं, लेकिन अगर यह चीज़ सही से चल रही है, यह मैं मान सकता हूँ कि आने वाले साल की सबसे बड़ी highlight होने वाली है, at least from the point of view of defense, कि इतना बड़ा aircraft carrier इंडिया यहाँ पे उसको commission करने वाला है, फिलाल के दोस्तों वीडियो में इतना ही अपनी राय, अपने comments section में आप लोग दे सकते हैं, जाने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि Unacademy का इस बार का result काफी शांदार रहा है, 170 से भी जादा ऐसे learners थे, जो की Unacademy के learners थे, जिन्होंने अपना नाम final list में देखने को मिला है, final list में approximately 700 के असपास नाम आये थे, और 170 बच्चे उसमें ऐसे थे जो की Unacademy से पढ़ गए थे, अगर आप भी अपनी तयारी को शुरू करना चाहते हैं, structured, organized तरीके से, तो दोस्तों आपके लिए Unacademy काफी सारे subscription offers को यहाँ पर लेकर आया है, जिसमें कि आपका एक साल का आपको मिलता है price और दो साल का आपको मिलता है plus का, और उसके बाद एक साल का आपको iconic भी मिलता है, इन सभी prices के उपर आपको discounts मिलेंगे, अगर आप लोग मेरा code इस्तिमाल करते हैं, ANI-AUPSC, इसमें कुछ और offers भी हैं जो चल रहे हैं, जिनको आप यहाँ पर देख सकते हैं, ध्यान रखिए, अगर आप लोग ANI-AUPSC code का इस्तिमाल करते हैं, विशेश शुरूप से तो आपको यह वाले extra benefits भी यहाँ पर दिये जाएंगे, आपको मेरी personal guidance, WhatsApp ग्रूप में addition और 20 books आपके घर तक पहुंचाई जाने वाली हैं, इसके इलावा कई सारे batches हैं, जो की 3 November को शुरू होने वाले हैं, दोज़ार बाइस की जो तयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये वाले batch, दोज़ार तेज की जो तयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये वाले batch mains के point review से शुरू किया गया है, मेरे द्वारा भी आपको offerings प्रवाइड कर वाई जाएंगी अगर आप लोग platform के ऊपर on board आते हैं तो इसके इलावा combat में हिसा लेना बिलकुल नहीं भूना आने वाले रविवार के दिन जिसमें कि आप लोग काफी बड़िया scholarship जीत सकते हैं Thank you for listening, stay tuned and stay safe